इस वीडियो में हम बात करेंगे सिविल इंजीनियर्स के लिए कौन-कौन सी है सरकारी नौकरियां सिविल इंजीनियर्स बांध एरपोर्ट बनाने जैसे प्रोजेक्टों पर काम कते हैं साथ ही इनकी जम्यदारी होती है कि आधुनिक तक्नीक का प्रयोग करके देश के इंफ्रस्ट्रक्चर या बिल्डिंग्स बनाने में बहतर सुचाव देश के इंफ्रस्ट्रक्चर के विकास में सिविल इंजीनियर्स काफी बड़ी भूमेकाने भाते हैं इसलिए प्राइवेट सेक्टर से लेकर गवर्वन्मेंट सेक्टर तक सिविल इंजीनियर्स के लिए धेरो आप्शन्स है आए जानते हैं सिविल इंजिनियर बनने के लिए जरूरी है कि आपके पास BE या BTEC की डिगरी हो सिविल इंजिनियर लेवल की पोस्टों के लिए MTEC की डिगरी मागी जाती है वही जूनियर लेवल की पोस्टों के लिए 10 वी या 12 वी पास के साथ ITI या Diploma Certificate होना चाहिए सिविल इंजिनियरिंग में जूनियर लेवल की पोस्टों के लिए आयू सीमा 21 से 30 साल के बीच है वही सीनियर लेवल की पोस्टों के लिए अधिकतम आयू सीमा 45 साल है हाला कि कुछ संस्थानों में आयू सीमा 50 या उससे अधिक भी हो सकती है Civil Engineering के शेतर में विबिन सरकारी पदोप पर उमिद्वार का जयान पदा अनुसार किया जाता है जिसमें शैशनिक रिकॉर्ड, लिखित परिक्षा और इंटर्व्यू शामिल है आपको बता दूँ कि प्राइवेट सेक्टर के अलावा गवर्मेंट सेक्टर में भी सिविल इंजीनियर्स नियुक्त किया जाते हैं जिनमें PWD, PSE, Railway जैसे कई सरकारी संगठन आते हैं इसके अलावा सिविल इंजीनियरिंग डिग्री होल्डर्स फैकल्टी की पोस्ट पर भी अपलाए कर सकते हैं जहां तक सेलरी की बात है तो हर और्गनाइजेशन का अलग सेलरी स्लैब होता है कई न्यूजपेपर और वेब पोर्टल सरकारी नौक्रियों से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स जारी करते रहते हैं जिसमें से एक वेब पोर्टल जागरनजोश.com है अगर आप चाहें तो हमारे वेब पोर्टल से जोड़कर भी सरकारी नौकरी से रिलेटेट लेटेस जानकारी ले सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आये हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और डाउनलूद करें सरकारी नौकरी आप